हमारे पिछले सत्र में हमने कोशिका जीवन की मूलगामी रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई क्यों कहा जाता है, इस संकल्पना को समझने के उद्देश्य से इसके बारे में चर्चा की थी। जब हम ये संकल्पना ठीक से समझ गए हैं, आपके मन में कोशिका की स्वभाव या गुणों को लेकर कुछ सवाल उठ रहे होंगे। क्या सारी कोशिकाएँ समान दिखती हैं? क्या सारी कोशिकाएँ समान रूप से कार्य करती हैं? क्या वे सारे प्राणी जो एक दूसरे से भिन्न दिखते हैं, समान कोशिकाओं से निर्माण होते हैं? इस सत्र में हम कोशिकाओं में रचना और कार्य की दृष्टि से पाई जाने वाली विविधता को समझेंगे। चलिए, हम अब इस सत्र का आरंभ करते हैं और शरीर को उदाहरण के रूप में लेते हैं। क्या आप जानते हैं मानवीय शरीर में कितनी कोशिकाएँ होती हैं? हमारा शरीर औसतन 30 से 40 ट्रिलियन कोशिकाओं से बनता है। शायद अब आप जान गए होंगे कि सारी कोशिकाएँ एक जैसी नहीं होती हैं। 200 प्रकार की विभिन्न कोशिकाओं द्वारा ऊतकों का निर्माण होता है और अंततः हमारे अवयव और शरीर के विभिन्न भाग तैयार होते हैं। हमारे शरीर में जो कोशिकाएँ होती हैं, उनकी मूलगामी रचनात्मक और उसकी रासायनिक विशेषताएँ समान होती हैं। फिर भी उनके आकार और प्रकार भिन्न-भिन्न होते हैं। उनका जीवन काल भिन्न होता है और कोई विशेष कार्य करने में उन्हें महारत प्राप्त होती है। जैसे इस चित्र में दिखाया गया है, लाल रक्त कणिका ये गोलाकार चक्र की तरह दिखने वाली कोशिका होती है, जो शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक ऑक्सीजन के संचार का काम करती है। मांसपेशी तंतु कोशिका धुरी के आकार की लंबी और पतली कोशिकाएँ होती है, जो संकुचन और ढीले पड़ने की अपनी क्रिया के कारण शरीर को हिलने में और एक जगह से दूसरी जगह जाने में मदद करती है। चेता कोशिका चेता संस्था की कोशिकाएँ होती है, जो चेता या नस आवेशों को शरीर के विभिन्न भागों से मस्तिष्क की ओर और मस्तिष्क से शरीर के अन्य भागों में ले जाती है। उपकला कोशिकाएँ अर्थात सतह पर जो कोशिकाएँ होती है, वे बहुभुज कोशिकाएँ होती हैं, जो बड़े ही कसाव अर्थात कॉम्प्लेक्स रूप से एक दूसरे से जुड़ी होती हैं। इनका काम आंतरिक और बाह्य अवयवों को सुरक्षा प्रदान करना होता है। साथ ही ये अवशोषण और स्त्रवण का भी काम करती हैं। श्वेत रक्त कणिकाएँ शरीर को हानिकारक बीमारियों वाले प्राणियों से, विषाणुओं और विषैले पदार्थों से सुरक्षा देने का काम करती हैं। लाल रक्त कणिकाओं की जीवन मर्यादा 120 दिन होती है और श्वेत रक्त कणिकाओं की जीवन मर्यादा 13 दिन की होती है। जो कोशिकाएँ अपना जीवन चक्र पूर्ण करती हैं, और खत्म हो जाती हैं। उनकी जगह उसी प्रकार की युवा कोशिकाएँ उत्पन्न होती है, जन्म लेती हैं, जो कोशिका विभाजन की प्रक्रिया के दौरान तैयार होती है। आप कोशिका विभाजन की इस प्रक्रिया के विषय में अपनी अगली कक्षाओं में अध्ययन करने वाले हैं। अभी तक हमने मानव शरीर के बारे में जो भी चर्चा की है, वो अधिकांश रूप से उन सभी सजीव प्राणियों पर लागू होती है, जो हमारे आसपास दिखाई देते हैं, जैसे स्तनधारी प्राणी, पक्षी, रेंगने वाले प्राणी, कीड़े मकोड़े, मछलियाँ आदि। और साथ ही साथ अधिकतर निम्न स्तर के पशु रूप और पौधों के लिए भी लागू होती है। इसके साथ हमें इस बात का ज्ञान होना भी आवश्यक है कि वनस्पति की कोशिका और प्राणियों की कोशिका संरचनात्मक रूप से भिन्न होती हैं। चलिए अब हम विस्तार से वनस्पतियों और प्राणियों की कोशिकाओं में जो मूलगामी भिन्नता है, उसे समझने का प्रयास करते हैं। प्राणियों कोशिकाओं की अपेक्षा अधिकतर वनस्पति की कोशिकाएँ बड़ी होती हैं। वनस्पति कोशिकाओं का आकार ठोस या आबद्ध होता है, क्योंकि सबसे बाह्य कोशिका कठोर या कड़ी होती है, परंतु प्राणियों की कोशिकाओं का कोई निश्चित या ठोस आकार नहीं होता है, या एक अर्थ में ये प्लेमोरोफ, प्लेमोरोफिक अर्थात बहुरूपी होती है। इस चित्र द्वारा आप वनस्पति और प्राणियों की कोशिकाओं के संरचनात्मक समानताएँ और विभिन्नताओं को आसानी से समझ सकेंगे। वनस्पति, प्राणी इन दोनों में वनस्पतियों में कोशिका भित्ति तंतु कणिका और कोशिका भित्ति प्राणियों में न होना, विशाल रिक्तका गाल्गी संकुल छोटी या रिक्तिका का न होना, कोशिका द्रव्य खुरदुरी या मुलायम, आंतरद्रव्य जालिका कोशिका द्रव का न होना, फ्लैगेला अर्थात कशाभिक, कशाभिका युग्मकों में कोशिका द्रव राइबोसोम। अभी तक हमारे सत्र में हमने प्राणियों और वनस्पतियों की कोशिकाओं के आधार पर कोशिकाओं के संरचनात्मक और कार्यात्मक आयामों के बारे में बात की, पर आगे जाने से पहले हमें इस बात को भी याद रखना जरूरी है कि सजीवों में और प्राणियों में सूक्ष्म जीवों का समावेश करना अनिवार्य है। ये बड़ी मात्रा में हमारे चारों ओर होते हैं, लेकिन खुली आँखों से इन्हें देखना संभव नहीं होता है। सूक्ष्म जीवों के बारे में अधिक अच्छी तरह से समझने के लिए हमें उन दो गुटों का समूहों के बारे में जानना आवश्यक है जिनमें कोशिकाओं को विभाजित किया जाता है। वे दो समूह हैं आदि केंद्र की कोशिका और दृश्य केंद्र की कोशिका। इस विभाजन का आधार केंद्रक ना होना या होना होता है। आदि केंद्र की कोशिकाएँ, अकेंद्रिक कोशिका, प्रोकैरियोटिक, ये एक ग्रीक शब्द है। प्रो का अर्थ आदि या पहला ये होता है और कैरियो का अर्थ अखरोट या फिर गुठली होता है, जो गोलाकार केंद्रक या नाभिक की ओर निर्देश करता है। केंद्रक एक झिल्ली में बंद गोलाकार कोशिका अंगक होता है, जिसमें कोशिका की आनुवंशिक जानकारी होती है। जब हमारे ग्रह पर जीवों की उत्पत्ति शुरू हुई, उस आरंभिक काल में कोशिकाओं के जो प्रकार पाए गए, उनके कोशिका द्रव्य में झिल्ली में बंद केंद्रक या फिर कोई अन्य झिल्ली या पटल में बंद कोशिका अंगक नहीं पाए गए। इसी कारण इन्हें आदि केंद्र की कोशिकाएँ कहा गया। इन कोशिकाओं की आनुवंशिक सामग्री जिसमें सिर्फ़ एक गुणसूत्र होता था जो गोलाकार डीएनए बनता था, नाभिक क्षेत्र में स्थित होता था और उसे बंद करने के लिए कोशिका द्रव्य में किसी भी प्रकार की झिल्ली या पटल नहीं होता था। अतः हम देख सकते हैं कि आदि केंद्र की कोशिकाओं में कोशिका द्रव्य से आनुवंशिक सामग्री को संपूर्ण तरीके से विलग नहीं किया जाता है। आदि केंद्र की कोशिकाएँ दृश्य केंद्र की कोशिकाओं की अपेक्षा आकार में छोटी होती है। सामान्यतः इनका आकार एक से दस माइक्रोमीटर होता है। दृश्य केंद्र की कोशिका। सुकेंद्रिक। इस शब्द में लगे ईयू इस उपसर्ग का अर्थ है सत्य या वास्तविक और कैरियो का अर्थ हम पहले ही देख चुके हैं, जो केंद्रक की ओर निर्देश करता है। अतः कोशिका में एक स्पष्ट रूप से देखने वाला झिल्ली में बंद एक कोशिका अंगक होता है, जिसमें अंदर आनुवंशिक जानकारी होती है, इसे ही हम केंद्रक कहते हैं और वह अन्य झिल्ली या पटल युक्त अंगक के साथ होता है। इस प्रकार की कोशिका को दृश्य केंद्र की कोशिका कहा जाता है। ये आनुवंशिक सामग्री साधारणतः रैखिक धागों जैसी रचना में होती है, जिन्हें गुणसूत्र कहा जाता है। सारे गुणसूत्र दोहरे पटल में बंद होते हैं और कोशिका द्रव्य से विलग होते हैं। हमारे ग्रह पर ये कोशिकाएँ बहुत समय के बाद अस्तित्व में आईं और ऐसा कहा जाता है कि ये आदि केंद्र की कोशिकाओं से निर्माण हुई हैं। आदि केंद्र की कोशिकाओं की अपेक्षा आकार में दृश्य केंद्र की कोशिकाएँ बड़ी होती हैं। कोशिका का आकार पाँच से सौ माइक्रोमीटर तक होता है। चलिए, अब इस चित्र के माध्यम से और उसके उपरांत दी गई सूची के माध्यम से हम इन कोशिकाओं में जो अंतर है, उन्हें अधिक योग्य तरीके से समझते हैं। आदि केंद्र की कोशिकाएँ, दृश्य केंद्र की कोशिकाएँ, केंद्रक या झिल्ली बंद अंगकों का न होना, केंद्रक और झिल्ली या पटल बंद अंगक होते हैं, व्युत्पत्ति में सबसे प्रथम इनका निर्माण, आदि केंद्र की कोशिकाओं से निर्माण, आकार में छोटे, आकार में बड़े, सरल, जटिल, उदाहरण, आर्किया, जीवाणु, उदाहरण, प्राणी, वनस्पति, कवक, प्रजीव, प्रोटिस्ट। डीएनए होता है जीवित, कोशिका पटल, कोशिका द्रव्य, परिभाषा वर्णन। दृश्य केंद्र की कोशिका, आदि केंद्र की कोशिका। प्राणी, वनस्पति, प्राणी और कवकों में दृश्य केंद्र की कोशिकाएँ होती हैं। सिर्फ़ जीवाणु और साइनोबैक्टीरिया में होते हैं। कोशिका भित्ति नहीं, प्राणियों में हाँ, वनस्पतियों में हाँ। तारक केंद्र हाँ, सारे प्राणियों में और कुछ निम्न स्तरीय वनस्पतियों में नहीं। पक्ष्माभ और कशाभिका हाँ, सरल हाँ, जटिल। गोल्गी संकुल हाँ, नहीं। लयकायिका प्राणियों में पाई जाती है, वनस्पतियों में नहीं। पेरोक्सिसोमेस हाँ, नहीं। केंद्रक हाँ, नहीं। कोशिका पटल हाँ, हाँ। गुणसूत्र, अनेक गुणसूत्र, एक ही लंबी डीएनए की लड़। राइबोसोम हाँ, हाँ। अंतर्द्रव्य जालिका उपस्थित, अनुपस्थित। हमें आशा है कि अब दृश्य केंद्र की और आदि केंद्र की कोशिकाओं के संरचनात्मक अंतर को आप सभी अवश्य समझ गए होंगे। चलिए इस सत्र में हमने क्या सीखा उसे एक बार दोहरा लेते हैं। हमने विभिन्न निकषों पर आधारित विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं के बारे में जाना। हमने वनस्पति कोशिका और प्राणियों की कोशिकाओं के रचनात्मक फर्क के बारे में जाना। हमने दृश्य केंद्र की और आदि केंद्र की कोशिकाओं की संकल्पनाओं को समझा। हमने दृश्य केंद्र की और आदि केंद्र की कोशिकाओं की संरचनात्मक अंतर को जाना। यदि आपको इन संकल्पनाओं को समझने में कोई दिक्कत हो तो आप इस सत्र को फिर एक बार सुने और उसका अध्ययन करें। वे कौन से कोशिका अंगक होते हैं जो सिर्फ़ वनस्पति कोशिकाओं में होते हैं? वनस्पति कोशिकाओं का बाह्य आवरण क्या होता है?